Hello everyone, welcome to Hp Amit Education. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Kingdom Protista. Kingdom Protista जो है ये एक यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक सेल है। प्रोटिस्टा का मतलब होता है first of all and primary भी बोला जाता है। एंड then यहाँ पे प्रोटिस्टा जो है ये एक यूकैरियोटिक सेल है। ये पहला ऐसा किंगडम है जो कि यूकैरियोट है और साथ ही यूनिसेलुलर भी होता है। और यहाँ पे हम एग्जाम्पल लेते हैं जैसे कुछ यूनिसेलुलर एल्गा भी रहते हैं जैसे Chlamydomonas, Chlorella, fungi, yeast and animals जो भी है। तो ये जो है मोस्टली इसमें एग्जाम्पल रहता है यूनिसेलुलर एल्गा का। Then protista जो है ये एक्ट करता है as a connecting link between the prokaryotic kingdom Monera के साथ, ठीक है। ये एक इनका फाइलोजेनेटिकली रिलेशन भी है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि जो Kingdom Protista है इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स की डिस्कशन करते हैं, mostly chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids and slime moulds and protozoans. ये सारे के सारे जो हैं अंडर प्रोटिस्टा के अंदर आते हैं। अगर हम यहाँ पे न्यूट्रिशन की बात करें तो इनकी जो न्यूट्रिशन होती है वो तीन टाइप की रहती है। कौन कौन सी? एक तो आ जाती है फोटोसिंथेटिक एंड दूसरी रहती है हिटीरोट्रॉफिक एंड लास्ट वन जो है वो आती है मिक्सोट्रॉफिक। अब यहाँ पे सबको पता है कि जो फोटोसिंथेटिक होती है वो किस तरह से होती है, न्यूट्रिशन जो है, ठीक है, in the presence of light की प्रेजेंस में जो भी फूड प्रिपेयर किया जाता है वो फोटोसिंथेटिक आती है। हिटीरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन ये वो न्यूट्रिशन होती है जिसमें जो प्लांट्स हैं, सॉरी जो प्रोटिस्टा हैं वो क्या कर रहा है यहाँ पे डिपेंड होता है किसी अदर अदर पे। Then next one आता है मिक्सोट्रॉफिक। मिक्सोट्रॉफिक का मतलब है कि जैसे मीन्स जब धूप होगी, ठीक है, तो ये फोटोसिंथेसिस करेगा और अगर धूप वगैरह जो है सनलाइट नहीं होगी तो ये क्या करता है, वॉर्म्स को पकड़ पकड़ के खा जाता है। मतलब कि एक तरह से मिक्स टाइप की यहाँ पे न्यूट्रिशन रहती है जिसको हम मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहा जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल यूग्लीना ले लो, ठीक है, उसमें भी क्या होती है ये न्यूट्रिशन करता है, बाय होलोजोइक भी होती है, होलोफिटिक भी होती है और सेप्रोबिक मैथड्स भी होते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंट टाइप की यहाँ पे क्या आ जाती है, न्यूट्रिशन रहता है। नेक्स्ट वन आता है जो प्रोटिस्टा है, इसमें डिफरेंट क्लासिफिकेशन रहती है, इसमें डिफरेंट पार्ट्स आते हैं जैसे chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime moulds and protozoans, ठीक है। तो जो क्राइजोफाइट्स और डाइनोफ्लेजिलेट्स हैं ये किसके अंडर आते हैं, ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, ठीक है। ये जो है किस टाइप की न्यूट्रिशन आती है, इसमें फोटोसिंथेटिक आती है। और अगर हम यूग्लिनॉइड्स की बात करते हैं, मैंने अभी एग्जाम्पल दिया कि यूग्लिनॉइड्स जो होते हैं ये मिक्सोट्रॉफिक में आते हैं, ठीक है। इसमें जो है वो मिक्स टाइप की Uh, क्या रहता है, मिक्सोट्रॉफिक में न्यूट्रिशन रहती है मिक्स टाइप की, ठीक है। Then next one आता है स्लाइम मोल्ड्स एंड प्रोटोजोन्स। तो जो स्लाइम मोल्ड्स हैं और प्रोटोजोन्स हैं इसमें आती है हिटीरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन रहती है, राइट। तो इसमें डिफरेंट टाइप की न्यूट्रिशन जो है वो हमने बता दिया। फोटोसिंथेटिक इसमें आती है फर्स्ट वाले में। अब हम इसको वन बाई वन जो है वो डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास रहता है क्राइजोफाइट्स। क्राइजोफाइट्स जो है इसको हम क्या बोलते हैं, chief producer of the ocean भी कहा जाता है, राइट। और इसमें हम दो टर्म्स को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट वन जो आती है वो है डायटम्स एंड गोल्डन एल्गा, जिसको हम क्या बोलते हैं, डिस्माइट्स भी कहा जाता है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल दो टर्म्स की बात करी है हमने, डाई एटम्स एंड गोल्डन एल्गा। इसको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देखो डाई एटम्स क्या होते हैं। डाई एटम्स की हम लोग बात करें तो ये क्या है, एक तरह से माइक्रोस्कोपिक फोटोसिंथेटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ठीक है। फाइटोप्लैंक्टन मतलब कि ऐसे फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स जो फ्लो कर रहे हैं एक वेव लाइक वेव के साथ जो है वो फ्लो करते हैं, ठीक है। प्लांट्स लाइक जैसे मे भी ये फ्रेश वाटर भी हो सकता है और मैरीन वाटर इनका हैबिटेट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट वन आता है यहाँ पे कि ये फ्रेश वाटर भी रहते हैं और मैरीन भी रहता है, ठीक है। इनका हैबिटेट ये आ जाता है। Then cell wall, cell wall embedded with the silica, ठीक है। मतलब कि इस तरह से हमारे पास कोई एक ऑर्गेनिज्म का ये शेल है, ठीक है, ये ओवरलैपिंग करते हैं, ठीक है। मतलब कि इनका जो शेल होता है ना वो स्ट्रॉन्ग होता है और इसमें स्ट्रॉन्ग ओवरलैपिंग होती है। तो इसको हम क्या कह रहे हैं एक तरह से कि इनकी जो सेल वॉल होती है वो किसके साथ एम्बेडेड होती है, सिलिका के साथ जो है वो एम्बेडेड होती है। Then organic matters में बहुत सारा सिलिका जो है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। ऑर्गेनिक मैटर जो भी होगा उसमें बहुत सारा सिलिका जो है वो प्रेजेंट होता है। और यहाँ पे when di atoms die, जब ये डाई एटम्स जो होते हैं जिसको हम वेसिलीरियोफाइटा भी कहा जाता है, तो जब ये क्या करते हैं डाई हो जाते हैं तो ये क्या करते हैं नीचे की तरफ सेटल डाउन हो जाते हैं, ठीक है। सारा का सारा नीचे ये सेटल डाउन हो जाएगा और मिलियन एंड मिलियन ईयर्स के बाद ये शेल जो है वो क्रश हो जाते हैं, ठीक है। बहुत टाइम लगता है इनको शेल को क्रश होने के लिए। और ये जो क्रश पार्ट होता है ना, जो मतलब कि एक तरह से जो पाउडर पार्ट बन बन गया होता है, ठीक है, जो शेल होता है जो पाउडर बन गया होता है, तो इसमें क्या होता है कि जो भी पाउडर लाइक फॉर्म होती है ये, और ये क्रश डाई एटम्स जो है उसे filtration of oil and syrup, ठीक है, उसमें इसको यूज़ किया जाता है। जो हमने क्रश किया होता है डाई एटम्स उसको हम क्या कर रहे हैं यूज़ करते हैं, जैसे फिल्ट्रेशन, हमें ऑयल फिल्ट्रेशन करना है, सिरप वगैरह जो भी, उसमें इसको यूज़ किया जाता है पाउडर को, राइट। नेक्स्ट वन आता है यहाँ पे डिस्माइट्स। तो डिस्माइट्स जो होते हैं वो क्या है, एक तरह से गोल्डन एल्गा होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेटिक, ठीक है। ये जो डिस्माइड्स होते हैं, गोल्डन एल्गा जो है, ये क्या होते हैं, फोटोसिंथेटिक होते हैं, ठीक है, प्रेजेंस ऑफ सनलाइट में हेल्प काम कर रहे हैं। और यहाँ पे येलो एंड ब्राउन कैरेटिन कैरोटिनॉइड्स की वजह से इनका कलर जो है वो गोल्डन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि डिस्माइट्स जो होते हैं उनको गोल्डन एल्गा क्यों कहा जाता है, क्यों? क्योंकि इनके बीच में क्या होता है, येलो और ब्राउन कलर का कैरोटिनॉइड्स पाया जाता है, राइट। नेक्स्ट वन आता है डाइनोफ्लेजिलेट्स। ये जो हमने लिखा है वही मैंने आपको बताया है, ठीक है। नेक्स्ट वन आता है क्राइजोफाइट्स के बाद डाइनोफ्लेजिलेट्स। तो डाइनोफ्लेजिलेट्स जो होते हैं ये मोस्टली यहाँ पे क्या बोला जाता है कि ये मैरीन होते हैं, मोस्टली फ्रेश वाटर्स भी मिल जाएंगे आपको और मैरीन वाटर भी होता है, ठीक है, ये होता है इनका हैबिटेट। और क्या होता है, फोटोसिंथेटिक होते हैं, राइट। अब देखो ये जो डाइनोफ्लेजिलेट्स होते हैं ये कलरफुल होते हैं ड्यू टू डिफरेंट पिगमेंट्स, ठीक है। डाइनोफ्लेजिलेट्स क्या होते हैं, ये कलरफुल होते हैं ड्यू टू डिफरेंट पिगमेंट्स, ठीक है। जब यहाँ पे क्या हो रहा है, एक्सेसिव ग्रोथ हो रही है, ये ओशियंस को भी कलर देना शुरू कर देता है, ठीक है। जब इसमें एक्सेसिव ग्रोथ हो रही है तो डाइनोफ्लेजिलेट्स क्या करते हैं, ओशन को भी कलर्स देना शुरू कर देता है, ठीक है। तो डाइनोफ्लेजिलेट्स में क्या होता है, सेलुलोज की कवरिंग होती है जिसको सेलुलोजिक सेलुलोजिक प्लेट कहा जाता है, राइट। डाइनोफ्लेजिलेट्स में फ्लैजिला भी प्रेजेंट होते हैं। ये देखो यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर है तो ये डाइनोफ्लेजिलेट्स का है और यहाँ पे क्या है कि ये कलर देना भी शुरू कर देता है, राइट। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाता है कि ये डाइनोफ्लेजिलेट्स जो होते हैं ना, ये एक तरह से जैसे इसमें हम एक एक एग्जांपल लेते हैं गाय गोनियोलेक्स, ठीक है। गोनियोलेक्स का हमने एग्जाम्पल लिया। गोनियोलेक्स में क्या आ जाता है, इसको हम रेड टाइड भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम रेड टाइड बोल रहे हैं क्यों, ये क्वेश्चन पी वाई क्यू रह चुका है गाइनोलेक्स का। तो गाइनोलेक्स जो है ये ग्रो करता है abundant over the sea surface that make sea appear red, ठीक है। ये देखो यहाँ पे आ, क्या हो रहा है कि इसमें क्या होती है, रैपिड मल्टीप्लिकेशन होती है और ये क्या करता है, सी को भी रेड कलर जो है, कलर जो है वो अपेयर हो जाता है। और toxin released such by such large number may kill other marine animals such as fishes वगैरह जो भी रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन आता है यूग्लिनॉइड्स। तो यूग्लिनॉइड्स जो हैं मोस्टली यहाँ पे क्या आ जाता है कि ये देखो इसका एग्जाम्पल है, ये इसका डायग्राम है और यहाँ पे हमने इसका एग्जाम इसमें बताया था कि किस टाइप की न्यूट्रिशन होती है, इसमें मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन रहता है, ठीक है। तो इनका हैबिटेट की अगर मैं बात करूँ तो इनका हैबिटेट भी क्या है, फ्रेश वाटर ऑर्गेनिजम्स होते हैं मोस्टली। ये जो है देखो एक तरह से ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ठीक है। इसमें पेलिकल्स होते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होते हैं, पेलिकल्स प्रेजेंट होते हैं, ये पेलिकल आ जाता है। Then उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाता है, बीच में कुछ यहाँ पे क्लोरोफिल प्रेजेंट होती है, ठीक है। फ्लैजिला तो इसमें भी है, क्लोरोफिल होता है। देखो यहाँ पे बोला गया है कि ये क्या कर रहा है, मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होती है इसमें। क्यों? क्योंकि ये शो करता है फोटोसिंथेसिस को भी शो कर रहा है as well as heterotrophic nutrition को भी शो करता है, ठीक है। युगलिना को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या होती है, एक प्रोटीनिशियस लेयर होती है जिसको मैंने क्या बोला है, पेलिकल कहा है, ठीक है। यहाँ पे बात होगी क्लियर कि पेलिकल क्या होती है, एक युगलिना की प्रोटेक्टिव लेयर होती है, प्रोटीनिशियस से बनी होती है, प्रोटीन लेयर होती है जो कि इसको प्रोटेक्ट करती है, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, पेलिकल, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे क्या होता है, ये यहाँ पे हम बोल देते हैं कि ये फ्रेश वाटर ऑर्गेनिजम्स होते हैं। दूसरा इसमें मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन आ जाती है, फ्लैजिला इसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई है। Then उसके बाद यहाँ पे आ, क्या पूछा जाता है कि जो ये आता है पेलिकल्स हो गए, सफिशेंट है इतना, ठीक है। Then इसमें एग्जाम्पल भी युगलिना का ही रहता है, ठीक है। नेक्स्ट वन आता है स्लाइम मोल्ड्स। स्लाइम मोल्ड्स क्या आते हैं, स्लाइम मोल्ड्स एक तरह से हम इसको बोल देते हैं कि ये क्या है, consumer decomposer protist, consumer decomposer protist. Then यहाँ पे क्या आ जाता है कि स्लाइम मोल्ड्स जो होते हैं ये शो करता है अब हिटीरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को, राइट। ये क्या शो करता है, हिटीरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को शो करता है, हिटीरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को शो करता है। And some mould show karyokinesis, ठीक है। कुछ जो स्लाइम मोल्ड होते हैं ये कैरियोकाइनेसिस को शो करता है, क्योंकि मींस न्यूक्लियस डिवाइडेड, ठीक है, मींस क्या कर रहा है, न्यूक्लियस डिवाइड कर रहा है। और यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन है, ठीक है, जैसे हमारे पास ये आ गया सेल, ये क्या है, डिप्लॉयड है, टू एन है, तो amoeboid mass grow in size by decaying twig and leaves engulf organic materials, ठीक है। Then क्या हो रहा है यहाँ पे, it it will become huge. यहाँ पे देखो uh, ये क्या है, अच्छा यहाँ पे नहीं बनाया ये, जैसे ये डिप्लॉयड है, then उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाता है कि इस तरह से it will huge and ये सेल आ गया, मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन आई और विच शो कैरियोकाइनेसिस कॉल्ड, क्या बोलते हैं हम लोग उसको, सिंसिशियम, ठीक है। मीन्स जहाँ न्यू सेल बने ही नहीं है, ठीक है, सिनोसिटिक कंडीशन आ जाती है ये, ठीक है। सिनोसिटिक कंडीशन जहाँ पे कैरियोकाइनेसिस मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन है जो कि शो करता है क्या, कैरियोकाइनेसिस को। ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशन क्या होता है, ये इसको हम प्लाज्मोडियम कह देते हैं, इसको हम क्या बोल देते हैं, ये प्लाज्मोडियम आ गया।